जय हिंद दोस्तों। तो आज क्या है कि हम अपना कंटिन्यू करेंगे 5000 प्लस MCQ MARATHON series को। तो यहाँ पर क्या है कि आज का हमारा ये सेट थर्ड है, यानी कि आज क्या तारीख है, आज 11 अक्टूबर है और आज क्या है कि हमारा सेट थर्ड चालू होगा। तो यहाँ पर क्या है कि इस लेक्चर की pdf के लिए क्या है कि आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और अगर किसी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर के आता लाऊं, मतलब लेकर आता रहूं। अब यहाँ पर सबसे पहले हम अपना आज का क्वेश्चन देखेंगे। तो आज क्या है कि आज भी हम 10 क्वेश्चंस को देखेंगे अपना इसके अंदर में। तो आज के जो क्वेश्चन है हमारा 21 से लेकर के 30 रहने वाले हैं। तो यहाँ पर क्या है कि दोस्तों आप शुरुआती क्या है कि अभी हम देखेंगे कि 10 क्वेश्चन से देखेंगे शुरू के सौ सौ क्वेश्चंस तक। तो इससे क्या होगा कि हम 10 वीडियो में 10-10 क्वेश्चन करके 100 क्वेश्चन हो जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि स्टार्टिंग में हम स्लो स्लो चलेंगे, उसके बाद में क्या है कि एकदम से 15 क्वेश्चन या फिर 20 क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट करेंगे इसी के अंदर में पर डे के हिसाब से। तो एक तरीके से क्या होगा कि हमारे इंजन को क्या है कि थोड़ी सी एनर्जी मिल जाएगी, फिर इससे हम अपने क्वेश्चन को ऐसे स्ट्रेटेजी से करेंगे। तो अब सबसे पहला क्वेश्चन आ रहा है हमारा एनसीपीसीआर से लेकर के। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि consider the following statement with respect to the National Commission for Protection of Child Rights. तो दोस्तों यहाँ पर ये चाइल्ड राइट्स के बारे में कह रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि हम भी कोई भी क्वेश्चन को करेंगे ना तो सबसे पहले उसके बैकग्राउंड को देखेंगे। तो जैसे ये एनसीपीसीआर के बारे में बोल रहा है तो यहाँ पर आप ऐसे याद रखना कि जब मनमोहन सिंह की सरकार थी तो यहाँ पर क्या है कि बच्चों से रिलेटेड है। तो आपको पता होगा कि जो नेहरू जी है, यहाँ पर क्या है कि 14 नवंबर को इनका बर्थडे आता है, तो इनके बर्थडे को याद करते हुए हर साल 14 नवंबर को हम चिल्ड्रंस डे के रूप में बनाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि ये कांग्रेस के थे, तो ऐसे ही क्या है कि ये मनमोहन सिंह जी ने 2005 में एक एक्ट लेकर के आते हैं, यानी कि चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट लेकर के आते हैं 2005 में। तो इस एक्ट के तहत में क्या है कि एनसीपीसीआर को गठन करा जाता है, तो जिसका ना फुल फॉर्म होती है National Commission for Protection of Child Rights. तो यहाँ पर क्या है कि पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा लाया जाता है। तो ये आपको पता होगा कि जैसे 2004 से लेकर के 2009 तक क्या है कि मनमोहन सिंह की सरकार थी, तो यहाँ पर क्या है कि पार्लियामेंट के द्वारा लाया गया ये एक्ट, तो ये हमारा हो जाएगा एक तरीके से स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी कि ये स्टैट्यूटरी एक्ट है। तो ये क्या है कि हमारा इसका ये थोड़ा बेसिक हो गया। अब इसके बाद में हम क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर कह रहा है कि it is a statutory body, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट तो ठीक होते हैं। फिर कह रहा है constituted under the Child Labour Prohibition and Regulation Act 1986। तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है गलत, क्योंकि यहाँ पर ये 1986 की बात कर रहा है। और यहाँ पर याद रखना ये जो हमारी एनसीपीसीआर है ना, ये क्या है कि हमारी Ministry of Women and Child Development के तहत में आती है, यानी कि ये एनसीपीसीआर जो है इसके अंदर में आता है। तो यहाँ पर क्या है कि ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। तो यहाँ पर याद रखना ये बच्चों से रिलेटेड है और बच्चों की क्या होती है, माताएं होती है, तो ये वुमेन्स, तो वुमेन्स के अंदर में आएंगे ये बच्चे। तो यहाँ पर ऐसे याद रख लेना। इस तरीके से क्या होगा कि जब हम PRELIMS में क्वेश्चन करेंगे ना, तो जैसे 1986 का बोले या 1886 का बोले, तो हमको पता लग गई ये कहानी कि भाई ये 2005 का है, ना कि ये 1986 का। तो ये क्या है कि पहली स्टेटमेंट हो जाती है हमारी गलत, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है और यहाँ पर क्या है कि Ministry of Women and Child Development के तहत इसको बनाया गया था।
अब यहाँ पर अगला आता है, कह रहा है कि it has been designed as the agency, यानी कि इसको एक तरीके से पावर दे रखी है कि भैया ये मॉनिटर करेगा provisions of the right to free and compulsory education act. तो यहाँ पर क्या है कि देखो बच्चों से रिलेटेड है और यहाँ पर क्या है कि जो बच्चों से रिलेटेड पढ़ाई है ना, तो यहाँ पर क्या है कि ये उसको मॉनिटर करेगा, ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है बिल्कुल ठीक। तो यहाँ पर क्या है कि देखते हैं, कह रहा है कि कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, तो हमारी सेकंड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर हो जाएगी बिल्कुल ठीक है। तो अब यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है consider the following statement regarding the Parakh portal. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि ये जो परख है ना, ये एक तरीके से ये पोर्टल है, तो इसके अंदर में क्या है कि ये बच्चों को परखता है, तो बच्चों को स्टूडेंट हो गए और हमारे टीचर्स हो गए, तो यहाँ पर ये परखेगा, तो ये परखेगा तो यहाँ पर स्टूडेंट और टीचर्स की एनहेंसमेंट को यानी कि पढ़ाई से रिलेटेड है। और याद रखना ये जो परख पोर्टल है ना, इसको बनाया गया ए आई सी टी ई के द्वारा, यानी कि all all India council for technical education के द्वारा ये बनाया गया। तो देखो यहाँ पर टेक्निकल एजुकेशन की बात करी गई है और यहाँ पर स्टूडेंट्स हो गए और टीचर्स हो गए। तो यहाँ पर ऐसे ही आप इसको याद रखना, इंडिया के अंदर में क्या है कि स्टूडेंट्स और टीचर्स के बीच में क्या है कि टेक्निकल एजुकेशन का बहुत ज़्यादा गैप देखने को मिलता है, अगर पूरी दुनिया से भी कंपेयर करे गए करेंगे तो। तो ये जो परख पोर्टल है ना, इनको बच्चों को परखेगा। तो यहाँ पर क्या है कि टेक्निकल एजुकेशन ने इसको ये बनाया है। अब यहाँ पर इसलिए आप इसको ऐसे याद कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं परख पोर्टल के बारे में क्या कह रहा है। तो यहाँ पर कह रहा है कि ये it will conduct assessment for both student and teachers at school. तो ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है हमारी ठीक। कह रहा है कि it is launch by a All India Council for Technical Education, तो ये वाली स्टेटमेंट भी ठीक हो जाती है। तो यहाँ पर जो है हमारी दोनों स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी, आंसर हो जाएगा हमारा बोथ वन एंड टू। अब यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है कि consider the following statement with reference to idea of liberalism in the context of Indian constitution. तो दोस्तों जैसे कि हमने प्रियम्बल के अंदर में देखा, जैसे सेक्युलरिज्म होता है, तो सेक्युलरिज्म क्या है कि एक होता है हमारा इंडियन कंसेप्ट होता है और एक होता है हमारा वेस्टर्न कंसेप्ट। तो यहाँ पर हमने कल के उसमें डिफरेंस देखा था, ऐसे ही लिबरलिज्म भी होता है। एक होता है हमारा वेस्टर्न कंसेप्ट होता है लिबरलिज्म का और एक होता है हमारा इंडियन कंसेप्ट। तो यहाँ पर क्या है कि देखो अब क्या है कि आपने देखा होगा न्यूक्लियर फैमिली का बहुत ज़्यादा कंसेप्ट देखने को मिल रहा है, यानी कि खाली पति पत्नी रह रहे हैं और उनके बच्चे रह रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे दादा दादी चाचा चाची चाची ताऊ ताई, ये क्या है कि ये जो हमारी फैमिली होती थी ना, यानी कि जो हमारी जॉइंट फैमिली का कंसेप्ट था, ये क्या है कि ये इंडिया के अंदर में देखने को मिलता है जॉइंट फैमिली का कंसेप्ट। लेकिन ये जो न्यूक्लियर फैमिली का कंसेप्ट है ना, ये क्या है कि हमको वेस्टर्न वर्ल्ड में देखने को मिलता है। तो वहाँ पर आपने भी देखा होगा कि जैसा बच्चा अट्ठारह साल का हो जाता है तो वो डिपेंड मतलब इंडिपेंडेंट हो जाता है, अपने माँ बाप से पैसा वगैरह नहीं लेता। तो यहाँ पर देखो आपको ये पता होगा लिबर्टी का क्या मतलब होता है, आज़ादी होता है हिंदी में अगर बोले तो। तो यहाँ पर क्या है कि ये कंसेप्ट है हमारा इंडियन लिबरलिज्म का और वेस्टर्न लिबरलिज्म का। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो अगर कोई इंसान है ना, तो अगर वो गाँव में रहता तो वो अपने माँ बाप के नाम से जाना जाता और उसके माँ बाप क्या है कि गाँव के नाम से जाने जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जो कम्युनिटी है यानी कि जो सोसाइटी है इंडिया के अंदर में ये प्रेफरेंस दी जाती है, ना कि इंडिविजुअल को इतनी प्रेफरेंस दी जाती है, बल्कि इसके ऑपोजिट क्या है कि हमको वेस्टर्न देशों में न्यूक्लियर यानी कि इंडिविजुअल को प्रेफरेंस दी जाती है, कम्युनिटी को इतनी रेफरेंस नहीं दी जाती। तो एक तरीके से क्या है कि ये हमारा लिबरलिज्म का कंसेप्ट है। तो अब पढ़ते हैं स्टेटमेंट, कह रहा है consider the following statement with reference to idea of liberalism in the context of Indian constitution. तो इंडिया के लिबरलिज्म के बारे में बोल रहा है। तो यहाँ पर कह रहा है पहली statement, Indian liberalism gives primacy to the rights of the individual over the rights of the community. तो स्टेटमेंट हो जाएगी हमारी गलत, क्योंकि यहाँ पर कम्युनिटी को एक तरीके से प्रेफरेंस दी जाती है और इंडिविजुअल को क्या है कि वेस्टर्न कंसेप्ट में दी जाती है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है reservation for S C S T community in the constitution are an example of Indian liberalism. तो यहाँ पर क्या है कि जो रिजर्वेशन दिया जाता है ना S C S T community को, तो यहाँ पर क्या है कि कम्युनिटी की बात कर रही है, इनके अपलिफ्टमेंट की बात कर रही जा रही है, ताकि अगर एक तरीके से यहाँ पर क्या है कि जैसे जनरल ओबीसी कैटेगरी के लोग हैं, इनका स्टैंडर्ड ज़्यादा ऊपर देखने को मिलता है, जबकि जो S C S T category के लोग हैं यहाँ पर क्या है कि थोड़ा कम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर क्या है कि जब एक टाइम पर ये दोनों में लेवल यानी कि बराबर आ जाएगा, तो यहाँ पर क्या है कि दोनों एक तरीके से इक्वल हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या है कि इस वजह से रिजर्वेशन दिया है ताकि एक तरीके से ये हमारे इंडियन लिबरलिज्म को शो करता है। तो हमारी क्या है कि एक तरीके से सेकंड स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। अब यहाँ पर कह रहा है कि कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि हमारी सेकंड ओनली यानी कि सेकंड वाली स्टेटमेंट जो है ठीक हो जाती है। अब यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि which of the following issues can be taken by the national human rights commission. तो दोस्तों यहाँ पर आप ऐसे याद रखना, जो हमारा नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है ना, इसको क्या है कि 1993 में इंडिया के अंदर इस्टेब्लिश करा गया था। तो यहाँ पर क्या है कि देखो ये ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करती है, तो इंडिया के अंदर में इसने उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर के आज क्या चल रहा है, ये 2022 चल रहा है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट तीस साल हो चुके हैं। तो इस तीस सालों के बीच में ना इन्होंने बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट्स में काम करा है, जैसे मैनुअल स्कैवेंजिंग के ऊपर इन्होंने काम करा है, यहाँ पर इन्होंने जो एबोलिशन करा है इन्होंने अनटचेबिलिटी का, इस तरीके से क्या है कि हेल्थ के ऊपर इन्होंने काम करा है। अब यहाँ पर लोगों को खाने के लिए फूड वगैरह नहीं मिलते थे, जो हमारे जेल की कंडीशन वगैरह है, यहाँ पर इन्होंने इतना सब कुछ करा है। तो यहाँ पर अगर आप लिस्ट को पढ़ोगे ना, तो यहाँ पर ये लिस्ट थोड़ी लंबी देखने को मिलेगी। तो अब यहाँ पर कह रहा है कि which of the following issues, यानी कि इनमें से कौन से इशूज़ को एनएचआरसी ने करा है। तो इशूज़ ऑफ मैनुअल स्केवेंजिंग, बिल्कुल यहाँ पर ये स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय नोटिफाइड और डी नोटिफाइड ट्राइब्स, तो दोस्तों ये भी इन्होंने एक तरीके से क्या है कि जो हमारी नोटिफाइड ट्राइब्स और डी नोटिफाइड ट्राइब्स है, इन्होंने इसके इनके अपलिफ्टमेंट के लिए भी काम करा है। अब यहाँ पर कह रहा है कि issues related to the right to health, तो ये भी स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। एक तो क्या है कि ये बिल्कुल जनरल सा क्वेश्चन है, यहाँ पर हम आंख बंद करके वन टू थ्री बिल्कुल लगा सकते हैं।
अब अगला क्वेश्चन आता है हमारा world employment and social outlook report. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि एम्प्लॉयमेंट, वर्ल्ड की एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात कर रही है, ये वो रिपोर्ट है। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो रिपोर्ट है ना, आपको क्या है कि ये है हमारा फैक्चुअल क्वेश्चन। तो ये जो रिपोर्ट है अगर आपने पढ़ी होगी, ये अब से पंद्रह बीस दिन पहले ही आई थी। तो यहाँ पर इस रिपोर्ट को जो है I L O ने इस्टेब्लिश, मतलब एक तरीके से I L O ने निकाली है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ पर क्या है कि इसने हमारी पूरी दुनिया का डेटा दिया है कि क्या इम्पैक्ट हुआ है हमारा ये कोविड पेंडेमिक की वजह से, और ये जो रशिया यूक्रेन वॉर है ना, इसकी वजह से हमको नेगेटिव इफेक्ट देखने को मिला है एम्प्लॉयमेंट के ऊपर। तो इसने अपनी रिपोर्ट में ये वाला ट्रेंड बताया। तो यहाँ पर इसको बोला किसने पब्लिश करा, तो हमारा आंसर हो जाएगा बी, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस आएंगी जिस जो अपनी रिपोर्ट को पब्लिश करती है। तो यहाँ पर आप अपनी लिस्ट बना लेना कौन सी क्या निकालती है, फिर उनको हम ऐसे आपको याद करने में आसानी होगी। अब सिक्स क्वेश्चन देखेंगे, यानी कि with reference to election commission consider the following statement. तो दोस्तों यहाँ पर ये हमसे कह रहा है इलेक्शन कमीशन के बारे में। तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा बेसिक देखेंगे इलेक्शन कमीशन के बारे में। तो यहाँ पर क्या है कि जो हमारा पार्ट सेवनटीन है, यहाँ पर क्या है कि ये इलेक्शन कमीशन से डील करता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा और बेसिक देखते हैं। तो यहाँ पर सपोज करो हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ था। उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या है कि हमारे उस टाइम पर टोटल बाईस पार्ट्स हुआ करते थे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। तो आज की डेट में हमारे पच्चीस पार्ट है, आपको ये भी पता होगा, अगर आधों को पता है ठीक है, नहीं पता तो भी ठीक है। अब यहाँ पर उस टाइम पर होते थे हमारे आठ शेड्यूल, तो आज की डेट में क्या है कि हमारे बारह शेड्यूल हो चुके हैं। उस टाइम पर क्या है कि हमारे थ्री नाइन्टी फाइव आर्टिकल्स हुआ करते थे, लेकिन आज की जगह क्या है कि हमको अमेंडमेंट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इसकी एग्जैक्ट फिगर अभी अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पर क्या है कि ये पूछा भी नहीं जाता है। तो यहाँ पर क्या है कि ये हमारे उस टाइम पर बाईस पार्ट्स हुआ करते थे, अब आज की डेट में पच्चीस पार्ट्स हैं। तो ऐसे ही इस पच्चीस पार्ट्स में जो सत्रहवां नंबर है वो इलेक्शन कमीशन को, मतलब इलेक्शन कमीशन के बारे में बताता है। तो इलेक्शन कमीशन के क्या है कि हमारे आर्टिकल से देखने को मिलते हैं, जो आर्टिकल तीन सौ चौबीस से लेकर के आर्टिकल तीन सौ उनतीस के बारे, मतलब उनतीस तक बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप ऐसे याद रखना, आखिरी में क्या है कि नौ आ रहा है, तो यहाँ पर देखो अब आप प्लस करोगे ना इसको तीन सौ चौबीस को, देखो तीन और दो पाँच, पाँच और दो पाँच और चार नौ, तो यहाँ पर क्या कि ऐड करोगे तो ये सारा का सारा सम आ रहा है नौ। तो यहाँ पर अगर तीन सौ अट्ठाईस या तीन सौ उनतीस में आपको कभी कंफ्यूजन होने लगे तो तीन सौ चौबीस को प्लस कर लेना और यहाँ पर आपको पता लग जाएगा तीन सौ उनतीस तक है। तो तीन सौ चौबीस से लेकर के तीन सौ उनतीस तक क्या है कि हमारा इलेक्शन कमीशन यहाँ पर ये काम करता है। और आपको ये पता होगा कि इसके अंदर में क्या है कि एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं और यहाँ पर प्लस दो अदर इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि पहले एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, उसके बाद में प्लस दो ऐड कर दिए जाते हैं, उसके बाद में जो प्लस करे थे ना बाद में दोबारा ये हटा दिए जाते हैं। फिर उसके बाद में नाइनटीन नाइन्टी थ्री के आसपास की बात है, फिर दोबारा से प्लस दो अदर कमिश्नर ऐड कर दिए जाते हैं। तो हमारा क्या है कि वन प्लस टू का ये स्ट्रक्चर हो जाता है, यानी कि एक होता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो होते हैं हमारे इलेक्शन कमिश्नर। तो ये क्या है कि हमारा इलेक्शन कमिश्नर से रिलेटेड थोड़ा बेसिक था। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो मेन काम होता है ना, तो आप ऐसे याद करना, इसकी ट्रिक है शंभू दयाल कॉलेज। तो यहाँ पर क्या है कि ऐसे जो इलेक्शन कमिश्नर का काम होता है वो सुपरिंटेंडेंस का काम होता है, डायरेक्शन का काम होता है और कंट्रोल करना होता है हमारे इलेक्शन को। तो ये क्या है कि ये सारा बेसिक था। और यहाँ पर याद रखना ये जो हमारे इलेक्शन कमिश्नर है तो यहाँ पर क्या है कि दो इलेक्शन कमिश्नर देखने को मिलता है, एक तो होता है नेशनल लेवल पर और एक होता है स्टेट लेवल पर। तो ये जो हमारे नेशनल लेवल पर होते हैं ना ये, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर, तो यहाँ पर क्या है कि ये चार चीज़ों के अपना इलेक्शन कंडक्ट कराते हैं। तो देखो ये चार कौन सा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमारा। सबसे पहले होता है ये हमारी जनरल असेंबली इलेक्शन, यानी कि ये लोकसभा के इलेक्शन कंडक्ट कराता है। फिर उसके बाद में जो हमारी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है ना, ये उसके कंडक्ट कराते हैं, जैसे यूपी, हरियाणा, इन सब के। और तीसरे नंबर पर क्या है कि ये प्रेसिडेंट के इलेक्शन कंडक्ट कराते हैं और चौथे नंबर पर ये वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन कंडक्ट कराते हैं। तो ये क्या है कि हमारे चार इलेक्शन कंडक्ट कराते हैं, ये आप बिल्कुल रट लेना। अब जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं ना, तो ये लोकल इलेक्शन कराते हैं, जैसे पंचायत हो गए, म्यूनसिपैलिटीज हो गए, इन सब के। तो यहाँ पर क्या है कि दोस्तों ये था, हमने सारा बेसिक देख लिया। तो आपको क्या है कि पूरी लक्ष्मीकांत का यहाँ पर क्या है कि आपको एक तरीके से रिव्यू मिल चुका है। अब यहाँ पर हम अपने क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि with reference to election commission consider the following statement. तो यहाँ पर क्या है कि जैसे हमने देखा आर्टिकल 324 है, तो सबसे पहले ये हमको बताता है एस डी सी यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुपरिंटेंडेंस करेंगे, डायरेक्शन देंगे और यहाँ पर क्या है कि कंट्रोल करेंगे हमारे इलेक्शन को। अब यहाँ पर कह रहा है कि जो कंडीशन है और ऑफिस की और टेन्योर ऑफ ऑफिस की प्रोवाइडेड अंडर आर्टिकल 324, तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है गलत, क्योंकि यहाँ पर याद रखना जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ना, इनका जो टेन्योर होता है वो छः साल का होता है और पैंसठ साल इनकी एज होती है। तो ये क्या है कि हमारा टेन्योर होता है। अब यहाँ पर क्या है कि ये पहले आर्टिकल में उनकी पावर को बताता है, यानी कि इनका काम क्या होता है, ना कि ये इसको बताता है कि इनके ऑफिस और टेन्योर को। तो पहली स्टेटमेंट हो जाती है गलत। अब यहाँ पर कह रहा है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स है एक्सरसाइज करते हैं veto power over the matters discussed in election commission, तो ये भी स्टेटमेंट हो जाती है गलत। तो दोस्तों हमने यहाँ पर देखा कि वन प्लस टू का कॉम्बिनेशन होता है, यानी कि एक होता है सीईसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो होते हैं इलेक्शन कमिश्नर। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे तीन लोग होते हैं ना, तो यहाँ पर ये मेजोरिटी के हिसाब से ए, काम करते हैं। तो यहाँ पर अगर भले ही ये क्या है चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्यों ना हो, इनके पास में कोई वीटो पावर नहीं होती। अगर यहाँ पर ये एक तरफ कुछ और कह रहे हैं और बाकी ये दो जो इलेक्शन कमिश्नर है ये अपनी बात को कुछ रख रहे हैं, तो इनकी मेजोरिटी की बात सुनी जाएगी, ना कि वीटो पावर की। तो ये हमारे प्रावधान है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि जो सीईसी है does not hold office during the pleasure of president, तो यहाँ पर क्या है कि हमारी स्टेटमेंट हो जाती है बिल्कुल ठीक, क्योंकि यहाँ पर देखो प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट आपने ये सुना होगा, जो ये प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट वाला कंसेप्ट है ना, हमने ये ब्रिटेन से लिया है, यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट से हमने ये बोरो करा है। तो यहाँ पर क्या है कि जो ब्रिटिशर्स थे ना, जो क्राउन होता था यानी कि जो राजा रानी होता था, ये क्या करता था, जो भी वहाँ के सिविल सर्वेंट है, जब उनको लगता था कि भैया अब ये क्या है कि पब्लिक सर्विस के लिए ठीक नहीं है, तो यहाँ पर क्या है कि वो उसको तुरंत रिमूव कर देते थे। तो लेकिन यहाँ पर इंडिया में क्या है कि हमने ये फीचर तो वहाँ से लिया है, लेकिन इसमें क्या है कि कुछ मॉडिफिकेशन कर दी, जैसे हम क्या है कि इनके लिए कुछ रिजोल्यूशन लेकर के आएंगे, जब रिजोल्यूशन लेकर के आएंगे तो यहाँ पर पार्लियामेंट में पास करा जाएगा, वो भी स्पेशल मेजोरिटी के साथ में।
अगर स्पेशल मेजोरिटी के साथ में ये रिजोल्यूशन पास हो जाता है तो भैया उसके बाद में प्रेसिडेंट यहाँ पर क्या है कि इनको रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि हमने ये भी देख लिया। तो अब यहाँ पर दोबारा से थर्ड स्टेटमेंट को पढ़ते हैं, कह रहा है कि सीईसी यानी कि chief election commissioner does not hold office during pleasure of president. तो ये स्टेटमेंट हो जाती है बिल्कुल ठीक। और यहाँ पर याद रखना हमारा आंसर हो जाएगा अब यहाँ पर आंसर नंबर थ्री। सो दोस्तों एक कोई बात थी मैं वो बताना चाह रहा था, भूल गया। अब यहाँ पर थर्ड यानी कि सेवन्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कंसीडर द फॉलोइंग. तो यहाँ पर हमको ये बता रहा प्रेसिडेंट रूल। तो आपको पता होगा कि हमने कल भी देखा 352 में हमको प्रेसिडेंट रूल बताता है, नेशनल इमरजेंसी तीन सौ छप्पन के बारे में बताता है, और ये जो मार, ये मार्शल रूल है तो यहाँ पर क्या है कि ये इसने तीन स्टेटमेंट दे दी। अब कह रहा है कि विच ऑफ द अबव, तो यहाँ पर क्या है कि ये कह रहा है कि which of the above special circumstances has have an effect on the fundamental rights of the Indian citizens, यानी कि जब ये तीन रूल लगाए जाते हैं तो हमारे फंडामेंटल राइट्स पर क्या इफेक्ट होगा। तो दोस्तों यहाँ पर कह रहा है कि प्रेसिडेंट रूल, तो आपको पता होगी सबसे ज़्यादा प्रेसिडेंट रूल जो है पंजाब के अंदर में लगा है। तो यहाँ पर क्या है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी जब फेल हो जाती है ना, तो यहाँ पर क्या है कि ये हम प्रेसिडेंट रूल लगा देते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि हमारे फंडामेंटल राइट्स के ऊपर कोई भी इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर क्या है कि पहली स्टेटमेंट क्या है कि हमारा कह रहा है कि क्या इफेक्ट होगा, तो प्रेसिडेंट रूल के ऊपर नहीं होगा। नेशनल इमरजेंसी के ऊपर इफेक्ट होगा, बिल्कुल होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि हमारे आर्टिकल 19 में freedom of speech and expression वाले राइट दे रखे हैं ना, तो यहाँ पर क्या है कि हमारे ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाता है। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमारे आर्टिकल 20 और 21 है, ये सस्पेंड नहीं होते। तो यहाँ पर याद रखना 20 और 21 आर्टिकल होता है, तो ऑप्शन में हमको कंफ्यूज करने के लिए कह देगा 19 से 20 है या फिर 20 से 22 है या फिर 21 22 है। तो याद रखना ये 20 और 21 क्या है कि ये सस्पेंड नहीं होते फाइनेंशियल इमरजेंसी के नेशनल इमरजेंसी के दौरान में। थर्ड कह रहा है कि हमारा मार्शल रूल यानी कि जब आर्मी का रूल आ जाता है तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली हमारे फंडामेंटल राइट्स जो है सस्पेंड हो जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि हमारा आंसर हो जाएगा सी यानी कि टू एंड थ्री। अब यहाँ पर देखेंगे एट्थ क्वेश्चन यानी कि अट्ठाईसवां, तो कह रहा है कि which of the following DPSP यानी कि directive principle was added by forty second constitution amendment. तो दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा ना फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में पता होना चाहिए, ये 1976 की कहानी है। तो यहाँ पर क्या है कि उस टाइम के दौरान में इतने ज़्यादा इसमें अमेंडमेंट करे, इतने ज़्यादा कर दिए कि इसको बोलने लगे कि भैया ये हमारा मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहलाया गया। तो एक तरीके से क्या है कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर इतने ज़्यादा प्रावधान है, इतने ज़्यादा प्रावधान कर दे कि आप अगर इनको रटने बैठोगे या पढ़ने बैठोगे हो सकता है कि आपको थोड़ी मुश्किलें आए। तो यहाँ पर क्या है कि आप ना एक ऐप डाउनलोड करना प्ले स्टोर के अंदर जाके, तो यहाँ पर क्या है कि constitution of India के नाम से एक ऐप है। तो उसके अंदर में क्या है कि सारा का सारा हमारा पार्ट से रिलेटेड यानी कि पार्ट्स के फॉर्म में दे रखा है, चैप्टर्स के फॉर्म में दे रखा है, आर्टिकल्स के फॉर्म में दे रखा है और अमेंडमेंट के फॉर्म में दे रखा है। तो यहाँ पर क्या है कि हमारे PRELIMS यानी कि PRELIMS और मेंस के लिए आपको एक तरीके से आसानी मिल जाएगी अगर आप उस ऐप को डाउनलोड करोगे तो। अब यहाँ पर क्या है कि एक बार मैं ट्राई करूँगा कि इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँ।
तो मैं वैसे ट्राई करूँगा कि दे दूँगा लिंक, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पर क्या है कि बहुत ज़्यादा फीचर्स देखने को मिलता है। तो यहाँ पर क्या है कि आप इसको कुछ कुछ पॉइंट्स को ऐसे याद करना, जैसे मैंने यहाँ पर याद कर रखे हैं कि जैसे ये इनइक्वालिटीज़ के बारे में बोलता है, इनकम के बारे में कि ये 1978 में हुआ था। अब ऐसे ही क्या है कि इसने बोला कि सिक्योर करेंगे हम opportunities for the healthy development of children. तो यहाँ पर क्या है कि ये भी 1976 में यहाँ पर यह अमेंडमेंट करा गया था। प्रमोट करेंगे इक्वल जस्टिस एंड प्रोवाइड करेंगे free free legal aid to the poor. तो दोस्तों ये भी 1976 में ये करा गया था, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि कुछ कुछ जो हमारे डीपीएसपी है ना, जब आप उनको डीपीएसपी को एक एक आर्टिकल के साथ में पढ़ोगे तो यहाँ पर क्या है कि उसमें दे रखा है कि कब इसमें ऐड करा गया। तो इस तरीके से क्या है कि जब आप दो तीन बार पढ़ लोगे तो ये आपस में याद हो जाएंगे। और यहाँ पर क्या है कि आप पाँच हज़ार प्लस MCQ को देखोगे तो यहाँ पर मैं इतनी बार बोलूँगा कि ये आपको भी याद हो जाएंगे टिप्स पर। तो यहाँ पर क्या है कि इनइक्वालिटी को ऐड करा गया 1978 में, free legal aid to the poor ये 1976 में आर्टिकल 39 ए के अंदर में ऐड करा गया। ऐसे ही क्या है कि जो हम अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं हेल्दी डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन, ये भी 1976 में। अब फोर्थ स्टेटमेंट कह रहा है प्रमोट करेंगे development of the Hindi language. तो दोस्तों ये डीपीएसपी में नहीं है, तो हमारा जो आर्टिकल 351 है, तो यहाँ पर क्या है कि जो हमारा पार्ट 17 है, पार्ट 17 क्या है हमारा लैंग्वेज से रिलेटेड है। तो दोस्तों यहाँ पर शायद मैंने ऊपर इलेक्शन कमिश्नर में बोल दिया होगा पार्ट 15, तो हमारा जो इलेक्शन कमीशन है ना वो पार्ट 15 के अंदर में आता है, और लेकिन हमारा जो पार्ट 17 है वो लैंग्वेज को डील करता है। तो अगर ऊपर कुछ कंफ्यूजन हो गई हो तो एक बार चेक कर लेना, शायद मैंने पार्ट 17 या 15 जो भी बोला हो। तो यहाँ पर पार्ट 15 इलेक्शन कमीशन से डील करता है, पार्ट 17 लैंग्वेज से डील, डील करता है। तो पार्ट 17 के अंदर में हमारा आर्टिकल 351 आता है। तो यहाँ पर क्या रहा है कि ये 351 के अंदर में कहता है कि हम जो है प्रमोट करेंगे हिंदी लैंग्वेज को। तो यहाँ पर क्या है कि ये हमारा डीपीएसपी का पार्ट ना होकर के ये हमारा लैंग्वेज का पार्ट है, तो हमारी ये जो है स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो जाती है, यानी कि तो डीपीएसपी से रिलेटेड ही नहीं है। अब यहाँ पर देखते हैं select the correct answer using the code given below. तो देखो फोर्थ नहीं है तो हम फोर्थ को कर देंगे एलिमिनेट। अब यहाँ पर क्या है कि अब देखो हमने देखा कि 1976 के बारे में बोल रहा है फोर्टी सेकेंड, तो 1978 क्या है कि हमारा ये 44 अमेंडमेंट होता है, तो थर्ड वाली स्टेटमेंट को भी हम एलिमिनेट कर देंगे और हमारा आंसर हो जाएगा ए। अब यहाँ पर देखेंगे हम ट्वेंटी नाइन्थ यानी कि नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे आज का। तो कह रहा है कि who among the following do not hold office during the pleasure of the president. तो दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट का जो कंसेप्ट है हमने ब्रिटिश से लिया था। तो यहाँ पर क्या है कि जब हमने ब्रिटिशर्स से लिया तो यहाँ पर देखो अब यहाँ पर जैसे अटॉर्नी जनरल हो गया हमारा, क्या है कि आर्टिकल 76 के हमको बताता है कि इंडिया के अंदर में एक अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया जो हमारा हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होगा इंडिया का। और यहाँ पर क्या है कि ये ना सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करेगा, जो भी सारी चीज़ें यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को लीगली ये रिप्रेजेंट करेगा अटॉर्नी जनरल। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो अटॉर्नी जनरल है ना, इसका क्या है जो रिमूवल का प्रोसीजर है या फिर जो रिमूवल के बारे में कुछ भी नहीं दे रखा।
अब यहाँ पर सीएजी क्या है, आपने को पढ़ा पता होगा, ये जो कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है, ये क्या है कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो एक तरीके से क्या है कि जब भी ये प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट की बात करेंगे ना, तो आपको सीधा सीधा दिमाग में आना चाहिए यहाँ पर रिमूवल के बारे में बोला जा रहा है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में हमारा रिमूवल का प्रोसीजर दे रखा है कि जैसे यहाँ पर रिजोल्यूशन लाया जाएगा, अगर रिजोल्यूशन लाया जाएगा और वो पास हो जाता है तो यहाँ पर क्या है कि उस केसेज में प्रेसिडेंट रिमूव करेंगे, लेकिन यहाँ पर याद रखना वो उस केसेज में क्या है कि प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट की कैटेगरी में नहीं आएगा। अगर रिजोल्यूशन की बात नहीं होती है तब वहां पर क्या है कि प्रेसिडेंट उसको अपनी प्लेजर से रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि सीएजी को रिमूव करने के लिए रिजोल्यूशन लाया जाता है। उसके बाद में क्या है कि ये स्पेशल मेजोरिटी से पार्लियामेंट के अंदर में पास होता है। ऐसे ही क्या है कि जो हमारे मेंबर्स होते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के, तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो भी सपोज करो आईएएस हो गए, आईपीएस ऑफिसर हो गए, तो यहाँ पर याद रखना प्रेसिडेंट भी हमको तब तक नहीं निकालेंगे। अगर यहाँ पर हमको भी रिमूव करना है ना जब हम फ्यूचर में बनेंगे, तो यहाँ पर क्या है कि ये एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट अपनी इंक्वायरी बिठाएगी। अगर उस इंक्वायरी में सुप्रीम कोर्ट कहता है कि हाँ भैया ये जो आईएएस या आईपीएस ऑफिसर है ये एक तरीके से क्या है कि हमको रिमूव करना चाहिए, तो उस केस में क्या होगा, प्रेसिडेंट हमको रिमूव कर देंगे। और याद रखना ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन जो होगा भैया बाइंडिंग होगा। तो यहाँ पर क्या है कि ये भी हमारा यानी कि सेकंड वाला और थर्ड वाला भी प्रेसिडेंट की प्लेजर से नहीं होता। चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स, तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि इनके लिए भी क्या है कि रिजोल्यूशन लाया जाता है हमारे पार्लियामेंट के अंदर में, और स्पेशल मेजोरिटी से यहाँ पर दोनों हाउसेस से पास होना जरूरी है। अब जब यहाँ पर ये पास हो जाएगा उसके बाद में क्या है कि प्रेसिडेंट इनको रिमूव कर देंगे। और यहाँ पर याद रखना जब प्रूव्ड मिसबिहेवियर यानी कि दो रीज़न है, मतलब दो रीज़न होने चाहिए, एक तो प्रूव्ड मिसबिहेवियर और एक तरीके से क्या है इनकैपेसिटी। अगर ये दो कंडीशंस होती है तो यहाँ पर रिजोल्यूशन लेकर के लाया जाएगा और रिजोल्यूशन पास हो जाएगा तो प्रेसिडेंट भैया यहाँ पर उनको रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि ये प्रेसिडेंट की पावर में नहीं आता, तो याद रखना यहाँ पर ये प्रेसिडेंट करेंगे इनको एक तरीके से जब पीछे से ऑर्डर आएगा। तो यहाँ पर कह रहा है कि who among the following do not hold office during the pleasure of the president. तो हमारे क्या है कि टू, थ्री और फोर जो है यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि ये प्रेसिडेंट के प्लेजर पर काम नहीं करते, इनका टेन्योर जो है एक तरीके से फिक्स रहता है। अब यहाँ पर देखेंगे आज का लास्ट स्टेटमेंट, तो यहाँ पर कह रहा है कि consider the following statement with regard to Padma awards. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि ये जो पद्मा अवार्ड्स है ना ये 1954 में दिए गए थे। तो यहाँ पर आपको पता होगा कि ये ये हमारा सिविलियन अवार्ड्स है। तो यहाँ पर क्या है कि सबसे नंबर वन पर जो आता है हमारा वो आता है भारत रत्न अवार्ड्स। तो यहाँ पर भारत रत्न को भी 1954 में लॉन्च करा गया था। ये क्या है कि हमारा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। उसके बाद में क्या है कि जो सेकंड नंबर पर हमारा सिविलियन अवार्ड आता है ना वो होता है पद्मा अवार्ड्स। अब ये पद्मा अवार्ड्स भी क्या है कि तीन टाइप के होते हैं, जैसे पद्मा विभूषण हो गया, फिर उसके बाद में हो गया पद्मा भूषण हो गया, फिर उसके बाद में क्या है कि हमारा पद्मश्री अवार्ड हो गया। तो यहाँ पर आप ऐसे याद रखना कि विभूषण को कर लो विभीषण, तो ये रावण का भाई था विभीषण, तो यहाँ पर क्या है कि वो बहुत बुद्धिमान था, तो यहाँ पर विभीषण हो गया, भूषण ना हो के ऊपर पहले विभीषण आएगा, फिर फिर भूषण आएगा, फिर पद्मश्री अवार्ड आएगा।
तो ये हो गया हमारा अवार्ड। अब यहाँ पर क्या है कि ये अवार्ड उनको दिया जाता है जो लोग पब्लिक सर्विसेज में, यानी कि जो भैया हाईएस्ट पब्लिक सर्विस में काम करते हैं उनको दिया जाता है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर कोई लोग यहाँ पर पीएसयू में काम करते हैं ना, ये उनको अवार्ड भी दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर याद रखना कुछ एक्सेप्शन है, जैसे डॉक्टर्स हो गए, साइंटिस्ट हो गए, इनको ये अवार्ड नहीं दिया जाता, क्योंकि ये जो अवार्ड्स है ना, अगर डॉक्टर और साइंटिस्ट को अगर हम काउंट करेंगे तो एक तरीके से क्या है कि ये अपनी फील्ड में एक्सीलेंसी का काम कर रहे हैं, यानी कि डॉक्टर्स हो गए, साइंटिस्ट हो गए। यहाँ पर क्या है कि ये अवार्ड एक्सीलेंसी के लिए नहीं दिया जाता, बल्कि ये अवार्ड दिया जाता है पब्लिक सर्विस के लिए। तो याद रखना पब्लिक सर्विस अलग चीज़ है और एक्सीलेंसी अलग चीज़ है। तो यहाँ पर क्या है कि इस अवार्ड में ना क्या है, इस अवार्ड में कोई भी कैश प्राइज नहीं दिया जाता, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। तो यहाँ पर याद रखना जब कैश प्राइज नहीं दिया जाता तो यहाँ पर क्या है कि एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, प्लस इसके साथ में क्या है कि मेडल दिया जाता है। और ये जो मेडल है ना, इन्होंने आप इसको ऐसे याद रखना, जब इन्होंने पैसा नहीं दिया ना तो यहाँ पर क्या है कि इन्होंने मेडल में छूट दे दी कि अगर कोई भी पब्लिक फंक्शन है, सरकारी फंक्शन है, गवर्नमेंट फंक्शन है ना, तो आप क्या है कि इस मेडल को पहन सकते हो और यहाँ पर मेडल को पहन सकते हो। ये सारी चीज़ें इन्होंने बताई। और इन्होंने ये बताया कि जैसे ये अवार्ड है ना, अगर ये पोस्थुमली पोस्थुमसली यानी कि मरने के बाद में ना तो किसी एनआरआई को दिया जाएगा और ना ही किसी फॉरेनर्स को दिया दिया जाएगा मरने के बाद में। लेकिन यहाँ पर याद रखना ये पद्मा अवार्ड्स जो है फॉरेनर्स को दिया जाता है। जैसे लास्ट ईयर जो है शिंजो आबे को क्या है कि ये पद्मा विभूषण अवार्ड दिया गया था। तो ये क्या है कि हमने थोड़ा बेसिक देख लिया इसके बारे में, पद्मा अवार्ड्स के बारे में। और यहाँ पर एक चीज़ याद रखना, अगर किसी को पद्मा अवार्ड्स दिया जाता है, यानी कि सपोज करो किसी को आपसे पहले पद्मा अवार्ड दिया जाता है, तो उसके बाद में अगर इससे ऊपर वाले लेवल का अवार्ड मिलेगा तो यहाँ पर क्या है कि पाँच साल का गैप होना अनिवार्य है। और यहाँ पर क्या है कि 120 अवार्ड जो है सालाना, मतलब मैक्सिमम 120 अवार्ड ये दिए जाते हैं एक साल में। और यहाँ पर क्या है कि जब ये अवार्ड्स दिए जाते हैं ना तो एक कमेटी होती है, तो यहाँ पर ये जो कमेटी है ना पीएम यानी कि जो मोदी जी है, इस कमेटी को बनाएंगे। और इस कमेटी को कौन हेड करेगा, कैबिनेट सेक्रेटरी हमारे यहाँ पर ये हेड करेंगे। तो दोस्तों ये हो गया हमारा बेसिक ये पद्मा अवार्ड से रिलेटेड। अब यहाँ पर हम अपनी स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। कह रहा है कि आप पद्मा अवार्ड अवार्डी यानी कि जिसको अवार्ड दिया जाता है can be given a higher award only after five years of the conferment of the earlier award. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट हो जाती है ठीक, क्योंकि पहला अगर किसी को पद्मा अवार्ड दे रखा है, अब उससे ज़्यादा उसको और हायर अवार्ड देना है तो पाँच साल का गैप होना चाहिए। सेकंड कह रहा है Padma awards committee is headed by cabinet secretary. दोस्तों बिल्कुल ठीक हो जाता है, जो हमारे कैबिनेट सेक्रेटरी है ना उसके द्वारा हेड करा जाता है। अब यहाँ पर कह रहा है कि there is a provision for seeking the written consent of the recipient before the announcement of the award. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हो जाती है हमारी गलत। अब यहाँ पर सपोज करो मैं हूँ, मुझे यहाँ पर ये कह रहा है कि नॉमिनेट कर रहे हैं भैया आपको पद्मा अवार्ड दिया जाएगा, मैं कहूँगा चलो ठीक है दे दिया। तो यहाँ पर क्या है कि अनाउंसमेंट करने से पहले यानी कि एक तरीके से ये कह रहा है कि ये, ये मतलब मेरा रिटर्न कंसेंट इनको लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं चाहूँ, मैं कह दूँ कि अगर मेरा नाम क्या है कि आप अपनी लिस्ट से जो है रिमूव कर दो, तो यहाँ पर क्या है कि ये रिमूव कर देंगे, लेकिन यहाँ पर क्या है कि इनको मेरे कंसेंट की ज़रूरत नहीं है अनाउंसमेंट के लिए। तो ये स्टेटमेंट हो जाती है गलत। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा वन एंड टू।
तो यहाँ पर क्या है कि दोस्तों हमने ये सारे क्वेश्चन देखे। सो दोस्तों अगर आपको कुछ भी फीडबैक देना है यानी कि कुछ भी चेंजमेंट करना है तो आप कमेंट करके बता सकते हो, आप बिल्कुल फ्री हो। और यहाँ पर क्या है कि टेलीग्राम पर आप ज्वाइन कर लेना इस ग्रुप की पीडी इस लेक्चर की pdf के लिए। सो थैंक you guys.